हेलो, मैं हूं नीतू कुमार और आप देख रहे हैं E24 का Facebook पेज और यूट्यूब चैनल। वैलेंटाइंस का महीना है, फरवरी जो है प्यार का मौसम कहलाता है और इस प्यार के मौसम में हम एक Bollywood के एक ऐसे एक्टर की बात करेंगे जो एक समय ऐसा था जिस जिस पे Bollywood की बहुत सारी हसीनाएं फिदा हुई। वैसे तो उनकी शादी Kajol से हुई, लेकिन Bollywood की एक समय ऐसा था कि जो भी एक्ट्रेस उनके साथ काम करती थी वो उनके प्यार में पड़ जाती थी। तो आज हम बात करेंगे Karisma Kapoor और Ajay Devgn के रोमांस की। जी हाँ, एक 1991 में Ajay Devgn जो है फूल और कांटे में, आप लोगों को याद ही होगा कि बाइक पे कैसे वो स्टंट करते हुए उन्होंने Bollywood में शानदार एंट्री की थी। तो वहीं प्रेम कैदी फिल्म से Karisma Kapoor यानी कपूर खानदान की लाडली जो है फिल्मों में आई। इन दोनों को जो है पहली बार फिल्म जिगर में काम करने का मौका मिला और करिश्मा जो है Ajay Devgn की जादुई पर्सनालिटी कह सकते हैं या उनकी आंखों पे फिदा हो गए और इसी फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों का अफेयर शुरू हुआ। इससे पहले Ajay Devgn के बारे में कहा जाता था कि वो रवीना टंडन के साथ उनका अफेयर चल रहा था, ऐसा रवीना टंडन कहती थी। हालांकि Ajay Devgn हमेशा इससे इनकार करते रहे और अजय और रवीना ने कुछ फिल्मों में साथ काम किया था और Ajay Devgn की बहन के साथ रवीना की दोस्ती थी। तो ऐसा माना जाता है कि रवीना के ना बहुत बड़े क्रश थे Ajay Devgn, लेकिन Ajay Devgn जो है जब उनका करिश्मा के साथ अफेयर शुरू हुआ तो रवीना जो है बहुत नाराज़ हो गई और उन्होंने कई सारे इंटरव्यूज़ तक दे दिए कि Ajay Devgn ने उनके साथ धोखा किया। ये भी खबरें आई कि रवीना टंडन ने आत्महत्या करने की कोशिश की, बहुत सारी बातें आई, उन्होंने Ajay Devgn को चीटर तक कहा, लेकिन अजय ने हमेशा इस बात से इनकार किया। और एक तरफ जो है Karisma Kapoor के प्यार में जो है उन्होंने कई सारी फिल्में साइन कर डाली। संग्राम एक इन दोनों की फिल्म थी, जिगर एक फिल्म थी जिसमें इन दोनों ने काम किया। इसके अलावा इन दोनों ने सुहाग नाम की फिल्म भी साइन की। तो अच्छा खासा जो है करिश्मा के परिवार वालों को भी Ajay Devgn एक हिट हीरो बन चुके थे, पहली ही फिल्म से उनको पॉपुलैरिटी मिल गई थी, तो करिश्मा के परिवार वालों को भी कोई ऐतराज़ नहीं था। वहीं करिश्मा और अजय की जोड़ी भी जो है पर फिल्मी पर्दे पर हिट हो रही थी। फिल्म जिगर हिट हुई थी और इस फिल्म से करिश्मा को भी अच्छी पहचान मिली थी और इसी फिल्म के सेट पर जो है दोनों के बीच प्यार शुरू हुआ था। और Karisma Kapoor और Ajay Devgn मतलब कहीं भी एक आम कपल की तरह दोनों भी चाहते थे कि ये रिश्ता जो है लंबा चले, सब कुछ अच्छा रहे। और इनकी लव स्टोरीज़ की जो खबरें थी वो उस दौरान जो है मीडिया में खूब आती थी कि करिश्मा और अजय जो है डेट कर रहे हैं, तमाम बातें सामने आया करती थी। लेकिन उसी दौरान Ajay Devgn ने हलचल नाम की एक फिल्म साइन की थी और इस फिल्म की हीरोइन थी Kajol. तो हमेशा कम बोलने वाले Ajay Devgn जो है फिल्म के सेट पे एकदम शांत रहते थे और Kajol जो है खूब बोलती थी। तो कहीं ना कहीं कहते हैं अपोजिट अट्रैक्ट्स, तो यहाँ भी कुछ ऐसा हुआ कि Kajol की जब पहली मुलाकात Ajay Devgn से हुई तो Kajol जो है उनकी आंखों पे फिदा हो गई। ऐसा खुद Kajol का कहना है। उन्होंने कई सारे इंटरव्यूज़ में इस बात का जिक्र किया है कि पहली बार जो उनको कुछ अजय में सबसे अच्छी लगी थी उनकी आंखें थी।
वो बोलते कम थे लेकिन उनकी आंखें बहुत ज़्यादा बात करती थी। ये बात उन्होंने अपनी माँ को भी बताई थी। और Kajol भी उस दौरान जो है किसी और के प्यार में थी। Kajol उस दौरान जो है कमल सदाना को डेट कर रही थी और Ajay Devgn के साथ तो करिश्मा थी ही। तो फिल्म हलचल के सेट पे जो है इन दोनों के दिलों में भी हलचल मची और कहते हैं कि यहीं से जो है अजय की लाइफ में Kajol की एंट्री हुई और करिश्मा जो है धीरे धीरे आउट होने लगी और करिश्मा को भी सेट से इन दोनों के करीब होने की खबरें मिलती थी तो बहुत मतलब नाराज़ रहती थी कि अचानक ऐसा क्या हुआ। और करिश्मा ये सच जानने के लिए एक दिन उन्होंने एक होटल में फ़ोन किया जहां Ajay Devgn ठहरे थे। उन्होंने कॉल किया तो पीछे से एक लड़की की आवाज़ आई, तो उन्होंने पूछा कि कौन है आपके साथ, तो अजय ने बोला नहीं मैं अकेला हूँ। लेकिन करिश्मा समझ गई कि कुछ न कुछ गड़बड़ है और उसके बाद धीरे धीरे जो है करिश्मा और अजय में दूरियां बनने लगीं। करीब डेढ़ दो साल तक करिश्मा और Ajay Devgn रिलेशनशिप में रहे। इन्होंने कई सारी फिल्में भी साथ में की, लेकिन अब उनकी लाइफ में जो है Kajol की एंट्री हुई थी और इससे करिश्मा को काफ़ी दुख पहुंचा था कि कैसे अजय जो है, अजय ने उनके साथ धोखा किया, ऐसा उनका कहना था। और फाइनली Kajol और अजय जो है 1995 से 96 के दौरान जो है इन दोनों का अफेयर शुरू हुआ और उसके बाद जो है इन दोनों ने 1999 में शादी कर ली। 1997 तक जो है इन दोनों ने अपने प्यार का जो है कह सकते हैं खुल्लम खुल्ला इजहार भी कर दिया था। एक बार Ajay Devgn फिल्म जख्म की शूटिंग कर रहे थे, उस दौरान उनकी फिल्म के सेट पर दिल्ली में Kajol देखी गई और उसके बाद से खबरें जो है फैल गई कि Kajol और Ajay Devgn एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। तो Kajol को जीवन संगिनी बनाने से पहले उनकी लाइफ में जो है Karisma Kapoor हुआ करती थी। Karisma Kapoor और अजय ने उसके बाद कोई फिल्म साइन नहीं की। जब दोनों सुहाग फिल्म की शूटिंग कर रहे थे उसी दौरान जो है अजय और Kajol का अफेयर शुरू हो गया था और करिश्मा इससे इतनी नाराज़ थी कि उन्होंने फिल्म में ना तो डबिंग की ना उन्होंने फिल्म के बचे हुए शॉट्स पूरे किए। फिल्म के जो एक दो गाने थे वो बॉडी डबल के ज़रिए शूट किए गए और यही वजह है कि फिल्म सुहाग में जो है Ajay Devgn और करिश्मा के रोमांस का हिस्सा बहुत कम देखने को मिला। और कहा जाता है कि गोरे गोरे मुखड़े पे काला काला चश्मा जो है पहले अजय और करिश्मा पे फिल्माया जाने वाला था, लेकिन जब करिश्मा ने उनके साथ शूट करने से इनकार कर दिया तब ये गाना जो है नगमा और अक्षय कुमार पे शूट हुआ था। सुहाग फिल्म में जो है इसमें Ajay Devgn जो है उनका रोल ज़्यादा बड़ा था, लेकिन करिश्मा ने जब उनके साथ काम करने से इनकार कर दिया तो उनका और करिश्मा का रोमांटिक एंगल जो है उस फिल्म में बहुत कम दिखाया गया। तो ठीक है, वैलेंटाइंस डे पे आम तौर पे जो है हैप्पीली मैरिड कपल्स की बात होती है, लेकिन उन मोहब्बतों की भी चर्चा ज़रूरी है जिस जो कभी परवान चढ़ा था लेकिन उस मोहब्बत को जो है कोई मंजिल नहीं मिली। और ऐसी ही कहानी जो है ये कह सकते हैं अनसुनी प्रेम कहानी का अजय और करिश्मा की है, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं हुई थी, लेकिन ये जो है उस दौर के मीडिया में खबरें थी, लेकिन ये बहुत बड़ी स्टोरी नहीं थी जिसकी वजह से लोग जो है इसकी चर्चा करें। तो ये भी एक प्रेम कहानी थी जो एक जिगर फिल्म के सेट पर ये प्रेम कहानी शुरू हुई थी और सुहाग फिल्म के सेट पर आते आते ये प्रेम कहानी जो है पूरी तरह से ख़त्म हो गई थी।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे Bollywood और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल, बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिब्रिटीज की डेटिंग, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की gossip हो या कंट्रोवर्सीज, हर वीडियो मिलेगा E24 पर। तो फिर धमाकेदार entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए E24।